फूलगोभी की खेती वैसे तो सभी प्रकार की मिट्टी में की जा सकती है, लेकिन अच्छी जल निकास वाली दोमट या बलुई दोमट मिट्टी में, जिसमें जीवांश की प्रचुर मात्रा उपलब्ध हो, सबसे उपयुक्त मानी जाती है। इसकी खेती के लिए अच्छी तरह से खेत को तैयार करना चाहिए। इसके लिए खेत को तीन से चार जुताई करके पाटा लगाकर समतल कर देना चाहिए। जानकार कहते हैं कि फूलगोभी की अच्छी पैदावार करने के लिए खेत में पर्याप्त मात्रा में जीवांश का होना बहुत जरूरी है।
तो अभी देखिए फूल गोभी में या पत्ता गोभी दोनों में जो है सो कई तरह का बीमारी लगते हैं। अगर इनका प्रबंधन हम शुरू में करें तो ज़्यादा अच्छा होता है, लेकिन फिर भी अभी किसान अगर लगा लिए हैं तो उनको जानना है कि इसमें क्या-क्या समस्या आ सकता है। तो सबसे पहले जो है अगर आप आगे लगाने जाएंगे तो आप जब नर्सरी तैयार करेंगे तो नर्सरी में देखेंगे कि पौधा गलने लगेगा, जिसको कि हम लोग डैम्पिंग ऑफ पौधा गलन बोलते हैं। तो एक ये समस्या होगा, तो इस समस्या का एक समाधान करना है। दूसरा चीज़ है कि अभी आप कहीं-कहीं देखेंगे कि पत्ता गोभी में जो है या फूल गोभी में भी धब्बा आता है, गोल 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 है ना, रिंग टाइप का, कंसेंट्रिक रिंग जैसा जो है सो एक धब्बा आता है, जिसको कि हम लोग अल्टरनेरिया लीफ स्पॉट कहते हैं। तो अल्टरनेरिया लीफ स्पॉट के लिए भी जो है सो हमें प्रबंधन करना है। दूसरा, बीमारी को हम कैसे पहचानेंगे सबसे पहले ये जानना चाहिए, फिर हम उसका मैनेजमेंट भी बताएंगे। अगर उसके बाद आप देखेंगे कि उसमें आप देखेंगे कि गोभी का फल जो है बहुत छोटा-छोटा हो रहा है, उसके अलावा उसमें देखेंगे कि ब्राउन ब्राउन कलर का या नीला कलर का कुछ-कुछ धब्बा उसमें दिखेगा। बाद में जो है पूरा सड़न हो जाएगा, स्टेम जो है पूरा उसका देखेंगे होलो होल जैसा, माने छेद जैसा पूरा स्टेम हो जाएगा। तो ये भी समस्या अभी किसान को खेत में मिलता है, तो उसको हम लोग उसको बोरोन डिफिशियंसी के चलते ये समस्या आता है। और झारखंड में काफ़ी मतलब काफ़ी देखा जाता है, बहुत जगह इस तरह का समस्या देख हम लोग देखते हैं। दूसरा है कि यहाँ पोषक तत्व में जैसे मोलिब्डेनम है, मोलिब्डेनम का भी बहुत कमी है मिट्टी में, जिसके चलते देखेंगे कि पत्ता जो है किनारे किनारे सिकुड़ गया है और उसको हम लोग वो जो है आपको उसको हम लोग व्हिप टेल बोलते हैं। व्हिप टेल कहने का मतलब है कि चाबुक, चाबुक जैसा होता है उस तरह का पत्ता में सिम्टम्स आ जाएगा, तो इसीलिए हम उसको व्हिप टेल डिजीज कहते हैं। ये मोलिब्डेनम के कमी से होता है, तो इसके लिए हम उसका प्रबंधन करेंगे।
अगेती फूलगोभी की खेती के समय के वर्षा अधिक नहीं होती है, इसीलिए इसका रोपण कतार से कतार 40 सेंटीमीटर तथा पौधों से पौधों 30 सेंटीमीटर की दूरी पर करनी चाहिए।
कंपोस्ट बहुत अच्छा, कंपोस्ट जो है सो उसमें ज़रूर डालना चाहिए। एक डेढ़ साल का सड़ा हुआ गोबर खाद या वर्मी कंपोस्ट अगर उपलब्ध हो तो उसको डालना चाहिए। दूसरा जैविक में जो है सो ट्राइकोडर्मा, ट्राइकोडर्मा को कंपोस्ट के साथ मिला करके ग्रो करके नर्सरी में भी और खेत में भी डालने से ये डैम्पिंग ऑफ या किसी तरह का अगर गलने वाला बीमारी, सूखा बीमारी, सूखा रोग अगर किसी तरह का किसी भी फसल में है तो इससे आप निदान पा सकते हैं। नर्सरी में सबसे पहले समस्या डैम्पिंग ऑफ, जो पौधा गलन जो बोले वो गलना शुरू होगा, तो उसके लिए जो हम बताएं कि जो नर्सरी बनाएंगे, नर्सरी बेड जो है एक मीटर चौड़ा बनाएँगे और लंबाई तीन से चार मीटर या अपने हिसाब से रख सकते हैं, लेकिन वो 10 से 20 सेंटीमीटर थोड़ा ज़मीन से उठा होना होना चाहिए ऊपर, क्योंकि अगर बारिश होता है तो बारिश होने से उसमें पानी लग जाएगा, जिसके चलते जर्मिनेशन भी नहीं होगा और अगर जर्मिनेशन हो भी जाता है तो उसमें बीमारी आएगा। तो एक इस बात को ध्यान देना है। दूसरा, जैसा कि हम बोल रहे थे कि उसमें कंपोस्ट एफ वाई एम जो है सो करीब 10 के जी प्रति स्क्वायर मीटर के हिसाब से अगर आप डालते हैं तो ये भी आपको काफ़ी फ़ायदा करेगा। दूसरा जो है सो आप जो है सो उसमें खल्ली, नीम का खल्ली, करंज का खल्ली अगर आपको मिलता है तो 400 ग्राम जो है एक स्क्वायर मीटर के हिसाब से, एक वर्ग स्क्वायर मीटर के हिसाब से आप उसमें खल्ली डालेंगे तो आपको उसमें काफ़ी फ़ायदा होगा, जर्मिनेशन अच्छा होगा और बाद, बाद में ये बीमारी नहीं आएगा।